Hello guys, welcome to all of you learn with me. स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel learn with me में। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हो और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक कीजिएगा और मैक्सिमम शेयर कीजिएगा, ठीक है। आज हम एक और क्लास लेके आए हैं। इस क्लास में भी हम क्या डिस्कस करेंगे, Year based puzzle, ठीक है। आज हम क्या पढ़ेंगे, Year based puzzle, ठीक है। आज का जो क्वेश्चन रहेगा वो एग्ज़ाम में हमेशा पूछा जाता है, फिर बैंक के एग्ज़ाम में मैं बात करूँ पीओ की, क्लर्क की या फिर एसओ की, ठीक है। हर एग्ज़ाम में पूछा जाता है Year based puzzle, ठीक है। हमेशा पूछा जाएगा फाइव मार्क्स का, ठीक है। और आज हम जो क्वेश्चन डिस्कस करने वाले वो आपका 2017 के एग्ज़ाम में आया हुआ क्वेश्चन है, ठीक है। इसे ही आज हम सॉल्व करेंगे, ठीक है। ये 2017 में एक एग्ज़ाम पे पूछा गया है, ठीक है। तो बिना किसी देरी के हम चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन ये रहा हिंदी पे, आप इसका स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हैं। अब चलते हैं हम अपने इंग्लिश के क्वेश्चन की तरफ। इंग्लिश पे ये रहा, ठीक है। अब हम क्वेश्चन को पढ़ना स्टार्ट कर देते हैं, ठीक है। ये 2017 में पूछा जा चुका है, ठीक है। तो आप लोग को इससे आइडिया लग जाएगा तो कि किस तरीके से एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। ये बिल्कुल एग्जाम का आया हुआ ही क्वेश्चन है, ठीक है। क्या बोल रहा है देखो, एट पीपल, कौन कौन से पीपल हैं, P Q R S T U V और डब्लू, ठीक है। आठ बंदे हैं, उनके नाम दिए हुए हैं, ठीक है। Are born in different years, ठीक है। ये क्या है, अलग अलग ईयर्स में क्या होता है, इनका जन्म होता है, ठीक है। कौन कौन से दिए हुए हैं ईयर्स हमारे पास, nineteen forty two, nineteen forty eight, nineteen sixty three, nineteen sixty nine, nineteen seventy two, nineteen seventy eight, nineteen ninety one and two thousand three, ठीक है। यहाँ तक का समझ में आया। सिर्फ क्या बोल रहा है, आठ पीपल दिए हुए हैं, ठीक है, उनके बर्थ ईयर दिए हुए हैं, ठीक है। अब क्या बोल रहा है, their ages are with respect to the current year, ठीक है। यहाँ पे करेंट ईयर आप लोग का, क्योंकि ये 2017 में पूछा गया है तो इसलिए हम करेंट ईयर से ही लेके बनाएंगे। वो क्या है हमारा 2017, 2017 में पूछा गया था, तो इसलिए हम किस हिसाब से एज लेंगे इनकी, 2017 के हिसाब से, ठीक है। जब भी एग्जाम में पूछा जाता है, मान लो 2020 में पूछा जाएगा तो वो 2020 के हिसाब से लेना रहता है, ठीक है। 2021 में पूछा जाएगा तो उस हिसाब से लेना पड़ता है, ठीक है, क्योंकि ये क्वेश्चन 2017 का है तो हम इसी हिसाब से क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, ठीक है। आई बात समझ में, same month and same date, ठीक है। एक ही में, एक ही महीना, मान लो जनवरी में तो सभी का जनवरी में ही हुआ है, ठीक है, और समान डेट पे भी हुआ है, ठीक है। तो मतलब हमें क्या लेना, सिर्फ पर्सन्स लेने हैं, ठीक है, P Q R S T आगे यू वी डब्ल्यू, ठीक है, और इनके बर्थ ईयर को लेना है, ठीक है। दो चीज़ें हमें अरेंज करनी है, ठीक है। इस Puzzle को हमें दो चीज़ों से सॉल्व करना है और इनका एज। तो हम जब भी इस तरीके के क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, सबसे मेन इंपॉर्टेंट चीज़ क्या होती है हमारी, एज, ठीक है। जब भी इस तरीके के क्वेश्चन को सॉल्व करें, सबसे पहले आप ईयर लिखें, ईयर के बाद बाजू पे उनकी एज लिख लें, ठीक है। एज कैसे निकालेंगे, मान लो, चलो यहाँ पे सबसे पहले लिख लेते हैं हम, ठीक है, नाइनटीन फोर्टी टू, ठीक है, फिर नाइनटीन फोर्टी एट, ठीक है, उसके बाद नाइनटीन सिक्सटी थ्री, ठीक है, नाइनटीन सिक्सटी नाइन, ठीक है, nineteen seventy two, nineteen seventy eight, nineteen ninety one और टू थाउजेंड थ्री, ठीक है। ये आठ क्या हो गए, हमने ईयर को लिख लिया, ठीक है। अब इनकी एज कैसे लिखेंगे, तो बाजू पे हम क्या करेंगे, इनकी एज लिखते जाएंगे, ठीक है। अब देखो टू थाउजेंड सेवनटीन के हिसाब से मुझे निकालना है इनकी एज, और नाइनटीन फोर्टी टू, ठीक है, नाइनटीन फोर्टी टू से टू थाउजेंड सेवनटीन तक के कितने ईयर हो गए, हम इसको माइनस कर देंगे। सेवन में से टू माइनस होगा तो फाइव, इलेवन में से फोर माइनस होगा तो सेवन, ठीक है। तो नाइनटीन फोर्टी टू वाले की टू थाउजेंड सेवनटीन में एज कितनी हो गई, सेवेंटी फाइव, ठीक है, हमने लिख लिया सेवेंटी फाइव, ठीक है, ये हो गया। अब देखो नाइनटीन फोर्टी एट, अब इसकी भी एज निकाल लो, ठीक है। एज क्यों निकालते हैं, एज इसलिए निकालते हैं ताकि जब भी हम इस तरीके की क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं तो इसमें हमें ऐसा कुछ कीवर्ड दिया रहता है जिसमें ऐसा बोलता है कि इसकी एज और इसकी एज का डिफरेंस इतना है, इसकी एज और इसकी एज का एडिशन इतना है, ठीक है, इनकी एज और इनकी एज में इतना डिफरेंस है, इनकी एज और इनकी एज में इतना एडिशन है इनका, ठीक है। ऐसे करके कुछ भी दे सकता है, ये इससे इतने साल बड़ा है, ये इससे इतने साल छोटा है, इस तरीके से, ठीक है। तो इसलिए हमें ये निकालना पड़ता है एज वाला, ठीक है, ये समझ में आया। अब हम इसको लिख लेते हैं नाइनटीन फोर्टी एट, ठीक है, किसके हिसाब से, टू थाउजेंड सेवनटीन, ठीक है, सेवनटीन में से एट गया तो नाइन और ग्यारह में से पाँच गया तो छः, तो इसकी एज कितनी आ गई, सिक्सटी नाइन, ठीक है। अब नाइनटीन सिक्सटी थ्री की, ठीक है, अब नाइनटीन सिक्सटी थ्री में जिनका जन्म हुआ है उसकी एज कितनी हो जाएगी टू थाउजेंड सेवनटीन में, फिफ्टी फोर, ठीक है, तो हम लिख लेंगे यहाँ पे फिफ्टी फोर, ठीक है। और नाइनटीन सिक्सटी नाइन, अब जिसका जन्म नाइनटीन सिक्सटी नाइन पे हुआ है उसकी एज कितनी हो जाएगी, जल्दी से हम इसे भी निकाल लेते हैं, ठीक है। आठ, सत्रह में से नौ गया आठ, ग्यारह में से सात गया चार, ठीक है, तो इसकी एज आ गई फोर्टी एट, ठीक है, ये हो गया। अब नाइनटीन सेवेंटी टू, सात में से दो गया पाँच, ग्यारह में सात गया चार, तो इसकी एज आ गई फोर्टी फाइव, ठीक है। और नाइनटीन सेवेंटी एट, अब टू थाउजेंड सेवनटीन में से नाइनटीन सेवेंटी एट को माइनस कर देंगे, सत्रह में से आठ गया तो नौ, ग्यारह में से आठ गया तो तीन, इसकी ये कितनी आ गई एज, थर्टी नाइन, ठीक है। और नाइनटीन नाइन्टी वन वाले की निकाल लेते हैं, ठीक है, नाइनटीन नाइन्टी वन, सात में से एक गया छः, ग्यारह में से नौ गया दो, इसकी एज कितनी आ गई छब्बीस, ठीक है। और ये टू थाउजेंड थ्री बचा, ठीक है, सत्रह में से तीन गया तो चौदह, ठीक है, टू थाउजेंड थ्री, सेवन में से थ्री गया तो ये फोर और वन का वन, ठीक है, इसकी एज कितनी आ गई फोर्टीन। ये अब हमने क्या किया, सबका एज को निकाल लिया, ठीक है। मैं यहाँ पे आप लोग को पूरा लिख लिख के दिखा रही हूँ, इसलिए मुझे थोड़ा सा टाइम लग गया। एग्जाम में हम क्या करेंगे, डायरेक्ट कैलकुलेट करेंगे और इसको लिख लेंगे, ठीक है। ये देखो, ये फिफ्टी नाइन, ठीक है, ये समझ में आया ना। नाइनटीन फोर्टी टू वाले की एज कितनी है, सेवेंटी फाइव। और देखो ये हमने क्या किया है, पूरी एज लाइन से लिखा है, सबसे पहले सबसे बड़ी एज वाला, उसके बाद सबसे छोटी एज वाला, ठीक है। तो ये क्या हमारा बिल्कुल फिक्स हो चुका है, ठीक है, छोटे से बड़ा, बड़े से छोटा हमने क्या किया, फिक्स कर लिया, ठीक है। इधर से जाओगे तो बड़े से छोटा हो जाएगा, इधर से जाओगे तो छोटे से बड़ा, ठीक है। ये हमने क्या किया, बिल्कुल फिक्स कर लिया इसे। देखो अब हम सेकंड पैरा को पढ़ना स्टार्ट करते हैं। क्या बोला, T was born before sixty three, sixty three के पहले या तो फोर्टी एट पे होगा, ठीक है, या फिर फोर्टी टू पे होगा। तो हम यहाँ पे दो डायग्राम लेके चलते हैं, ठीक है, फोर्टी टू और फोर्टी एट। अब बोल रहा है difference between the ages of T और डब्ल्यू is twenty one years, ठीक है। टी और डब्ल्यू की एज का डिफरेंस कितना है, ट्वेंटी वन ईयर। अब यहाँ पे बच्चा फंस सकता है, क्यों, यहाँ पे तो मैंने टी और डब्ल्यू की एज का डिफरेंस ट्वेंटी वन ले लिया, जब टी बड़ा है, हो सकता है कि डब्ल्यू बड़ा है तब भी इनकी एज का डिफरेंस कितना आएगा, ट्वेंटी वन आएगा, ठीक है। अब टी की एज मुझे पता है तो सिक्सटी नाइन, तो सिक्सटी नाइन माइनस डब्ल्यू बराबर इक्कीस, तो कितना हो जाएगा, ये पॉजिटिव हो जाएगा उधर जाके, और ये क्या आ जाएगा निगेटिव, मतलब ट्वेंटी वन हो गया, माइनस कर देंगे, माइनस वाला जाके प्लस हो गया और प्लस वाला आके माइनस हो गया, तो फोर्टी एट है क्या किसी की एज, बिल्कुल है, तो डब्लू ये वाला डायग्राम भी यहाँ पे आ जाएगा जब मैं पहला यूज़ की तो, ठीक है। अब पहला वाला ही अगर मैं दूसरे डायग्राम पे यूज़ करूँ, टी माइनस डब्लू, देखो सेवेंटी फाइव है टी की वैल्यू और माइनस डब्लू बराबर इक्कीस, अब ये प्लस हो गया इधर तो डब्लू आ गया, अब ये माइनस हो गया इक्कीस, तो पाँच में से एक गया तो चार, सात में से दो गया तो पाँच, मतलब डब्लू की एज कितनी आ गई फिफ्टी फोर, ठीक है। ये वाले से तो आ गया, अब डब्लू को एक बार हम बड़ा लेके देखते हैं, ठीक है। अब डब्लू को हम क्या करते हैं, एक बार बड़ा लेके देखते हैं, ठीक है। तो टी, अब देखो ये तो मैंने पहले वाले से सॉल्व करके निकाला है, ठीक है। तो आप सोचना कि अभी डब्लू नहीं लिखा हुआ है, ठीक है, जब हम इस पे लगा रहे हैं, ठीक है। तो अब डब्लू माइनस टी की एज कितनी ले लूँ एक बार, सिक्सटी नाइन, सिक्सटी नाइन बराबर इक्कीस, तो अब ये इधर जाके क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, तो नौ और एक दस की जीरो हासिल आई एक, छः दो आठ और एक नौ, नब्बे है क्या किसी की एज, नहीं, मतलब ये वाला तो क्या है पहले वाले पे तो फॉलो नहीं कर पाएगा, ठीक है। दूसरे वाले पे देखते हैं, दूसरे वाले पे क्या आ जाएगा, डब्लू नहीं पता। टी की एज कितनी ले लिया मैंने, सेवेंटी फाइव बराबर ट्वेंटी वन, ठीक है। अब ये वाला फिर इधर प्लस हो जाएगा तो सेवेंटी फाइव और ट्वेंटी वन कितना हो जाएगा, नाइन्टी सिक्स। तो नाइन्टी सिक्स एज है क्या, नहीं, मतलब ये क्या होगा, फॉलो नहीं कर पाएगा, ठीक है। ये क्या होगा, फॉलो नहीं कर पाएगा, ठीक है। तो ये आ गया हमारा दो डायग्राम बन गया। डब्लू की एज एक बार आ गई फिफ्टी फोर जब टी की एज सेवेंटी फाइव है, और एक बार आ गई फोर्टी एट जब टी की एज सिक्सटी नाइन है, ठीक है। यहाँ तक का क्लियर है। अब पढ़ते हैं हम आगे, क्या बोल रहा है, P is older than W, ठीक है। पी क्या है, बड़ा है किससे, डब्लू से, ठीक है। पी बड़ा है डब्लू से, मतलब पी की एज क्या है, डब्लू से ज़्यादा आएगी, मतलब डब्लू के ऊपर ही कहीं पे पी आएगा। तो डब्लू के ऊपर पी, ये वाली प्लेस ही बची सिर्फ दूसरे डायग्राम में। पहले डायग्राम में या तो पी आएगा सेवेंटी फाइव पे या तो पी आएगा फिफ्टी फोर पे, ठीक है। आगे क्या बोल रहा है, बट नॉट द ओल्डेस्ट. अब बोल रहा है कि पी सबसे बड़ा नहीं है, मतलब यहाँ पे नहीं आ सकता, तो हम इसे हटा देते हैं। मतलब पी की एज पहले वाले डायग्राम में कितनी आ गई, फिफ्टी फोर, ठीक है, और दूसरे वाले डायग्राम में कितनी आ गई, पी की एज सिक्सटी नाइन, ठीक है। यहाँ तक का समझ में है। अब पढ़ते हैं आगे। आगे क्या बोल रहा है, Q's birth year is an odd number year, ठीक है। क्यू का ईयर क्या है, ऑड नंबर है, मतलब विषम संख्या वाला है, जिसके लास्ट पे जो नाइनटीन फोर्टी टू लिखा है, ठीक है, इसके लास्ट पे क्या दिया हुआ है, टू, मतलब ये क्या हो गया, एक सम संख्या हो गई टू, मतलब नाइनटीन फोर्टी टू नहीं होगा, मतलब जिसके लास्ट पे एक तीन पाँच सात नौ होगा वो क्या हो सकता है, क्यू का बर्थ ईयर हो सकता है। मतलब या तो सिक्सटी थ्री या सिक्सटी नाइन या नाइनटीन नाइन्टी वन या फिर टू थाउजेंड थ्री, क्यू इन चार जगह पे आ सकता है, ठीक है, हमें नहीं पता कहाँ पे आएगा। अब पढ़ते हैं आगे, neither Q nor R is fourteen years old, मतलब क्यू टू थाउजेंड थ्री पे आना नहीं, तो मैंने यहाँ से क्यू वाले में टू थाउजेंड थ्री हटा दिया, ठीक है। अब क्या बोल रहा है, आर कहाँ नहीं आएगा, आर नहीं आएगा टू थाउजेंड थ्री पे, ठीक है, आर कहाँ नहीं आएगा टू थाउजेंड थ्री पे, ठीक है। अब, अब आगे क्या बोल रहा है, the ages of Q and U is less than five years, ठीक है, मतलब क्यू और यू की जो एज का डिफरेंस है ये हो सकता है यू माइनस क्यू हो, हमें नहीं पता वो क्या आना चाहिए, लेस देन फाइव आना चाहिए, ठीक है। मतलब इनकी एज का डिफरेंस या तो एक हो या तो दो हो या तो तीन हो या तो चार हो, ठीक है। अब देखो, अब क्यू को मैं कहाँ पे रख रख के देख सकती हूँ, क्यू को पहले वाले डायग्राम में सिक्सटी थ्री पे आएगा क्या, नहीं, क्योंकि पी बैठा है, ठीक है। सिक्सटी नाइन पे आएगा क्या, नहीं, क्योंकि डब्लू बैठा है। तो पहले वाले डायग्राम में नाइनटीन नाइन्टी वन पे क्यू आ सकता है। अब पाँच साल से कम उनतालीस और छब्बीस का डिफरेंस तो तेरह आ गया जो कि पाँच से ज़्यादा है, छब्बीस और चौदह का डिफरेंस बारह आ गया जो कि पाँच से ज़्यादा, मतलब क्यू पहला वाला डायग्राम पे तो बैठ ही नहीं सकता, ठीक है। पहले वाले डायग्राम पे तीन प्लेस थी, एक तो नाइनटीन सिक्सटी थ्री जिस पे पी बैठा हुआ है तो क्यू नहीं आएगा, सिक्सटी नाइन जिस पे डब्लू बैठा है तो क्यू नहीं आएगा, नाइन्टी वन जिस पे क्यू आ सकता है पर एज क्या हो जाएगी, पाँच से ज़्यादा हो जा रही, तो ये यहाँ पे क्या आएगा, नहीं आएगा, ठीक है। तो हम इसे क्या करेंगे, हटा देंगे, ठीक है, इसे हम क्या करते हैं, हटा देते हैं। ये वाला डायग्राम हमारा कैंसिल हो गया, ठीक है। अब दूसरे वाले डायग्राम में कहाँ पे आ सकता है, नाइन्टी सिक्सटी थ्री पे आएगा क्या? नहीं, क्योंकि डब्लू बैठा या तो सिक्सटी नाइन पे आएगा, ठीक है, या फिर ट्वेंटी सिक्स पे आएगा, ठीक है, दो ही प्लेस पे आ सकता है। तो फिर से ये दो डायग्राम हमारा आ गया, ठीक है। अब क्यू के लिए भी प्लेस क्या हो गई हमारी, हो चुकी है सारी, ठीक है, तो इसे भी हटा देते हैं हम, ठीक। अब देखो फिर छब्बीस पे आया एक, तो फिर से वही तेरह और बारह आ जाएगा, ठीक है। फिर से छब्बीस से तेरह ज़्यादा हो जाएगा, उनतालीस तो पाँच से कम है क्या? नहीं, चौदह बारह आ जाएगा, ठीक है। छब्बीस माइनस चौदह करूँ अगर तो बारह आ रहा है डिफरेंस, जो कि पाँच से ज़्यादा है, तो यहाँ पे भी क्यू आएगा क्या? नहीं, मतलब क्यू कहाँ पे फिक्स हो गया, फोर्टी एट ईयर्स वाले में, मतलब नाइनटीन सिक्सटी नाइन पे, ठीक है, पी यहाँ पे फिक्स हो चुका है। अब देखो ये हो गया हमारा। अब क्यू और यू का एज का डिफरेंस कितना है, पाँच ईयर्स ऊपर तो जगह है नहीं, ठीक है, तो नीचे आ सकता है कहीं पे। और फोर्टी फाइव देखो, forty eight minus forty five three आ रहा है, मतलब पाँच से कम है, मतलब यू यहाँ पे आ सकता है, ठीक है, पाँच से कम है मतलब यू यहाँ पे आ सकता है। अब उनतालीस पे आ सकता है क्या? नहीं, क्यों? क्योंकि फोर्टी एट में से अगर हम थर्टी नाइन को माइनस कर देंगे तो नौ बचेगा, जो कि पाँच से ज़्यादा है, मतलब यहाँ पे नहीं आ सकता। तो यू भी फिक्स हो गया, यू कहाँ पे फिक्स हो गया, नाइनटीन सेवेंटी टू में, ठीक है, यू कहाँ पे फिक्स हो गया, नाइनटीन सेवेंटी टू पे, ठीक है। अब देखो, अब आगे बढ़ते हैं और क्या इन्फॉर्मेशन बची। The sum of ages of R और एस की एज का सम जो कितना है वो क्या है, आर और एस की एस की एज का सम कितना है, फिफ्टी थ्री ईयर्स, ठीक है। तो हम लिख लेते हैं R plus S is equal to fifty three, ठीक है। आर और एस की एज का सम कितना है, fifty three. R two thousand three पे आएगा नहीं, ठीक है। अगर छब्बीस आर की एज ले लूँ, अगर यहाँ पे छब्बीस और एक बार ले लूँ आर की एज थर्टी नाइन, ठीक है, ये U Q W P T, ठीक है, ये लिखा हमने। एक बार आर आर थर्टी नाइन ले लिया, एक बार आर ट्वेंटी सिक्स ले लिया, ठीक है। टू थाउजेंड थ्री पे आएगा नहीं तो इसे हमने हटा दिया, ठीक है। आर की एज अगर आर की एज अगर ट्वेंटी सिक्स आई, ठीक है, यहाँ पे ट्वेंटी सिक्स ले लेंगे हम, तो ये ट्वेंटी सिक्स इधर जाके माइनस हो जाएगा, मतलब फिफ्टी थ्री में से अगर ट्वेंटी सिक्स माइनस कर दूँ तो कितना बचा, तेरह में से छः गया सात, पाँच में से तीन गया दो, सत्ताईस है क्या किसी की एज? नहीं, मतलब आर छब्बीस पे आएगा क्या? नहीं आएगा, ठीक है। ये वाला डायग्राम भी हमारा हट गया। अब क्या बचा देखो, ये हो गया। अब क्या करेंगे, आर की एज एक बार थर्टी नाइन लेके देखते हैं, ठीक है, ये आर था, ठीक है। आर की एज अगर यहाँ पे थर्टी नाइन लेके देखूँ तो फिर उधर जाके माइनस हो जाएगा, ठीक है। तो अब फिफ्टी थ्री में से थर्टी नाइन माइनस हो गया तो कितना बचा ये, तेरह में से नौ गया तो चार, पाँच में से चार गया तो एक, ठीक है। तो एस की एज कितनी आ गई, फोर्टीन, तो एस कहाँ पे आ गया, फोर्टीन पे, ठीक है। बचा कौन, पी क्यू R S T U V, V की एज आ गई ट्वेंटी सिक्स, ठीक है। तो ये हमारी Puzzle सॉल्व हो चुकी है, ठीक है। आप देख सकते हैं कि किस तरीके से हमने इसको सॉल्व किया, ठीक है। हमारी ट्रिक क्या होनी चाहिए इसमें, ठीक है। आप ये देख सकते हैं कि किस तरीके से हमने इसे सॉल्व किया। सबसे मेन इंपॉर्टेंट चीज़ क्या रहती है, देखो अरेंजमेंट कैसी हुई हमारा, T P W Q U R V S, ठीक है। इसमें जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है ध्यान रखने वाली वो रहती है हमारी एज। जब भी हम एज कैलकुलेट करते हैं उसी के अकॉर्डिंग ही हम क्या करते हैं, इसको सॉल्व करते हैं, ठीक है। तो जब भी ईयर पे बेस्ड क्वेश्चन आए, ईयर लिखना, एज निकालना, फिर अरेंजमेंट करना, सॉल्व कर देना, ठीक है। प्लस में तो हमें क्या रहता है, देखो प्लस रहेगा, आर और एस की एज दी हुई थी फिफ्टी थ्री, ठीक है। आर और एस की एज दी हुई थी फिफ्टी थ्री, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं, आर से एस जोड़ो चाहे एस से आर जोड़ो, पर अगर इनकी एज का डिफरेंस आर एस की फिफ्टी थ्री देगा तो ये क्या हो जाएगा, आर और एस की एज का डिफरेंस फिफ्टी थ्री, मतलब या तो आर बड़ा है, हो सकता है कि एस बड़ा हो, ये बात सबसे ज़्यादा ध्यान रखने वाली होती है, ठीक है इस पर। तो ये Puzzle थोड़ी सी हाई लेवल की होती है, ठीक है। जब भी एग्ज़ाम में आएगी, अब मैं उम्मीद करती हूँ कि ये वाला वीडियो देखने के बाद आप इसे ज़रूर सॉल्व कर पाएंगे, ठीक है। तो सेशन को एंड अप करते हैं, कल फिर मुलाकात होगी एक नए Concept के साथ। Till then keep learning, keep practicing. Thank you and bye bye.